जहांगीर अलमस्त बादशाह थे। ऊंच नीच का उनमें कोई भेद न था। शराब और सुंदरी ही उनका व्यसन था। उनकी खुशमिजाजी की एक अच्छी दास्तान इस कहानी में है। कहानी का नाम शराबी की बात, लेखक आचार्य चतुरसेन शास्त्री। सम्राट जहांगीर मुगल वंश का एक निराला बादशाह था। वह मस्तमौला स्वभाव का आदमी था। वह शराबी, अफीमची, अय्याश और निष्ठुर था, परंतु हद दर्जे का खुशमिजाज। उसे मज़हब से चिढ़ थी। जब वह युवराज था तो अपने पिता सम्राट अकबर के विद्वानों की सोहबत और धर्म चर्चा का मज़ाक उड़ाया करता था। उसे मौलवियों से बड़ी चिढ़ थी। रमज़ान के दिनों में बादशाह हाथियों पर बैठकर बाज़ार में निकला करता था। खाना हाथियों पर पकता रहता और बादशाह खाता जाता। वह मुल्लाओं को तंग करने के लिए उन्हें अपने हाथों से खाना देता और दरबारी कायदे के अनुसार उन्हें खाना पड़ता, वरना शेरों से फड़वा डालने का भय था, जो पास ही दरबार में बंधे रहते थे। बादशाह बड़ा दाता था, यदि किसी को कुछ देता तो एक लाख से कम न देता। बहुधा वह मौज में आकर खलीफा राशिद की भांति वेश बदलकर रात को शहर में घूमा करता था। वह सब श्रेणियों के लोगों में जाता, उनके साथ खाता पीता, हँसी मज़ाक करता और कभी कभी बड़े मार्के के काम भी कर गुजरता था। सर्दी के दिन थे। बहुत कम लोग उस रात को बाहर निकलने का साहस कर सकते थे। वो आज की शानदार महानगरी दिल्ली न थी। पश्चिम की ओर लाहौरी दरवाजे तक छोटी छोटी बस्तियाँ थीं, बीच में बाग थे। शहर प्राय उस स्थान पर खत्म हो जाता था जिसे हम फतेहपुरी कहते हैं और जो दिल्ली का सबसे ज़्यादा गुलजार हिस्सा है। उस समय दिल्ली की सबसे शानदार इमारत लाल किला थी। तब के और अब के लाल किले में बहुत फ़र्क है। अब खाइयाँ भर दी गई हैं। जहाँ यमुना किले के चरण को चूमती थी, वहाँ अब बेला रोड बन गई है। जहाँ आज संध्या समय गोरी बीवियाँ अभिसार किया करती हैं, उस समय किले की खाई में अगम जल भरा रहता था। खाई के पास एक बाग था, जिस स्थान पर अब कुछ वृक्षों के नीचे साइसों के कुछ तबेले बन गए हैं। किले के लाल रंग की दीवार के सामने वह बाग अत्यंत शोभायमान प्रतीत होता था। उसमें बहुत सी जातियों के फूल बूटे थे। इसी के सामने चौक सादुल्ला खां था, जिसे आज चांदनी चौक कहते हैं। इसी के सामने किले का दरवाज़ा था, जिस पर संगीन चौकी पहरा पड़ा रहता था। यह पहरे ऐसे वैसे नहीं बड़े बड़े अमीर उमरा होते थे। इसके बाद ही बड़ा मैदान था, जो आज परेड मैदान कहलाता है। यहाँ मीर बख्शी बड़े बड़े नए नए घोड़ों का मुलाहिजा किया करता था और अच्छे मज़बूत घोड़े की रान पर शाही और अमीरों के निशान कर दिया करता था। बाज़ार में ज्योतिषी मैले कालीन का एक टुकड़ा बिछाए बैठे रहते थे, जिनके सामने एक बड़ी सी किताब खुली पड़ी रहती थी, जिनमें ग्रहों के चित्र बने रहते थे। सामने रमल फेंकने के पासे होते थे। बुरके ओढ़े स्त्रियाँ इनके पास पतियों को वश में करने की या युद्ध से लौट आने की अथवा पुत्र होने की विधियाँ पूछने के बहुधा उपाय ठट के ठट जुटाकर पूछती रहती।
बाजार के बरामदों में दिन भर माल सजा रहता था। यहीं बैठकर दुकानदार ग्राहकों को पटाते थे और इनके पीछे कोठियां होती थी जहां रात को माल रखकर ताला बंद कर दिया जाता था। ऊपर इन व्यापारियों के रहने के मकान होते थे, परंतु बाजार को छोड़कर शेष मकान बहुधा कच्चे घास फूस के ही होते थे। ऐसे ही उस समय की दिल्ली नगरी थी। आधी रात बीत रही थी, बाजार में सन्नाटा था। बादशाह सलामत और उनके साले तथा वजीर आलम आसफ अली चुपचाप एक गली में मकानों की परछाई में चल रहे थे। एक मकान में शोरगुल होता देखकर बादशाह ने पूछा, आसफ, यहाँ क्या है? जहाँ पना कोई शराब का अड्डा मालूम होता है। ये बदनसीब इतनी रात में यहाँ बैठे शराब पिया करते हैं और इनके बाल बच्चे? जहाँ पना वे अपना खून पीते हैं, बाट राह जोगते होंगे। भीतर चलो, मैं देखूंगा कि यहाँ किस किस्म के लोग हैं। आसफ चुपचाप सिर झुकाए आगे आगे हो लिया, पीछे पीछे बादशाह भी चला। दोनों एक रुई का साधारण लबादा ओढ़े हुए थे। इनकी तरफ किसी ने भी ध्यान नहीं दिया, सब अपनी अपनी धुन में मस्त थे। दोनों कनखियों से शराबियों को देखते हुए आगे बढ़ रहे थे। इन्हें देखकर कोई हंस देता, कोई रो देता, कोई बोतल, कोई चुक्कड़ सामने करता, कोई मुंह ही बना देता। एक जुलाहा अकेले बैठा ठर्रे के चुक्कड़ पर चुक्कड़ चढ़ा रहा था। बादशाह ने उसके पास बैठकर कहा, कहो दोस्त, खूब उड़ रही है। मजे में पियो यार, अभी आधी बोतल भरी है, जेब में खनाखन है, आज ही एक अद्धी बेची है, खूब पियो। कहकर उसने खूब खिलखिलाकर हंसने के बाद चुक्कड़ भरकर बादशाह के हाथों में दे दिया। बादशाह ने चुक्कड़ लेकर कहा, यार बड़े मालदार मालूम पड़ते हो, क्या काम करते हो? जुलाहा हूँ भाई, मालदार वो जो बेगम हो। मनहूस मक्खी चूस कितना ही मालदार क्यों ना हो जाए, क्या फर्क पड़ता है। यहाँ तो दिन भर कमाना, रात को उड़ाना। पियो जी दोस्त, जितना चाहे पियो। बादशाह ने चुक्कड़ पीकर कहा, सच कहो दोस्त, घर में बीवी बच्चे भी हैं या फकत दम ही? जुलाहा जोर से हंसा, फिर बोला, बीवी बच्चे तो बाप के भी नहीं थे यार, यहाँ तो जोरू न जाता, अल्लाह मियाँ से नाता। पियो दोस्त, तुम तो तकल्लुफ करते हो। नहीं दोस्त, बादशाह ने कहा, तुम दर हकीकत बड़े जिंदा दिल हो यार, तुम्हारी मेरी दोस्ती तो पक्की होनी चाहिए, या नहीं कि यहाँ से निकले और भूल गए। मंजूर है तो कल घर आओ और ऐसी दावत दूंगा कि जिसे तुम याद रखोगे। वह खाना खिलाऊंगा कि तुम्हारे फरिश्तों ने भी नहीं देखा होगा। मंजूर है? मंजूर। जुलाहे ने बादशाह के हाथ पर हाथ मारकर कहा, देखना, वादा खिलाफी न करना। वाह, ये भी कोई बात है। हाँ दोस्त, तुम्हारा नाम क्या है?
सिकंदर जुलाहा, तमाम विलायत में नाम मशहूर है। ज़रूर आना, वह दावत दूँगा और वह शराब पिलाऊँगा कि खुश हो जाओगे। बादशाह हंसकर उठ खड़े हुए। सिकंदर भी उठा। बादशाह के हाथों में हाथ दिए झूमता झामता वह शराब खाने के बाहर निकला। चलती बार उसने फिर बादशाह की पीठ पर धौल जमा कर कहा, देखना यार, दगा न करना। बादशाह ने फिर वचन दिया और दोनों दो ओर रवाना हुए। तीसरा पहर था। सिकंदर सिकरी के नीचे ताना बुना बुनने की तैयारी में ज़मीन में कीले गाड़ रहा था और उस तंग गली में बादशाह की सवारी घुसी। गली भर में दौड़ धूप मच गई। लोग घर के बाहर निकलकर खड़े हो गए। सवार, प्यादे, हाथी और बरकंदाजों से गली भर गई। नकवी ज़ोर से आवाज़ें लगाने लगे। आसबदार चिल्ला चिल्ला कर रास्ता साफ़ करवाने लगे। बादशाह हाथी पर थे, सेवकगण दाएँ बाएँ थे। गुलाम लोग सिकंदर जुलाहे का घर पूछते हुए सवारी के आगे आगे चल रहे थे। सिकंदर कोलाहल सुनकर द्वार में आ खड़ा हुआ। उसकी कमर में तहमद बंधा था और बदन पर एक रुई की मिर्जई थी। हाथ में एक हथौड़ी भी थी। ख्वाजा ने पूछा, सिकंदर जुलाहे का घर कौन सा है? यही है, सिकंदर ने अकचका कर कहा। और सिकंदर कहाँ है? मैं ही सिकंदर हूँ। तब होश करो मियाँ, बादशाह सलामत तुम्हारे घर दावत खाने आ रहे हैं। सिकंदर की आँखें फटी की फटी रह गईं। कुछ देर उसके मुँह से आवाज़ ही नहीं निकली। वो चुपचाप घर के भीतर चला गया। दरवाजे पर बादशाह का हाथी बैठाया गया। बादशाह अपने अनुचरों के साथ उस छोटे से छप्पर के घर में घुस गया। सिकंदर ने आँखें उठाकर भी बादशाह को न देखा। वो समझ गया था कि रात को मेहमान कौन था। वो धड़ाधड़ हथौड़ी से कीलों को ठोकने लगा और चिल्ला चिल्ला कर कहने लगा, जो शराबी की बात पर एतबार करे, वो इस हथौड़े से पीटने के काबिल है। बादशाह यह सुनकर ठहाका मारकर हंस दिया। उसने उसका हाथ पकड़कर कहा, क्या दोस्त, ऐसी ही दोस्ती होती है? खास खिदमतगारों ने आनन फानन में फर्श कालीन बिछा दिए, मसनद सजा दिए, चंदोवे तान दिए। बादशाह के इशारे से सिकंदर को जड़ाऊ दरबारी पोशाक पहना दी गई और बादशाह उसे बगल में लेकर मसनद पर जा बैठा। खानसामा ने शाही दस्तरखान चुना। दोनों दोस्त खाने और बढ़ बढ़कर सजीली बोतलें खाली करने लगे। बादशाह मौज में था। वो बीच बीच में ठहाका मारकर हंस देता था, परंतु सिकंदर भय से पीला पड़ रहा था। खा पीकर जब बादशाह जाने लगा तो उसने कहा, वाह दोस्त, खूब मज़ा आया, शुक्रिया।
सिकंदर के मुंह से अब भी बोल न निकला। बादशाह ने हाथ मिलाया और चल दिया। सिकंदर जुलाहे का दरिद्र दूर हो गया। वो एक बड़ा अमीर बना दिया गया और बादशाह ने खास तौर से उसके लिए एक आलीशान महल बनवा दिया। और जब सिकंदर ने एक अमीर की खूबसूरत लड़की से शादी की तो बादशाह ने एक बार फिर उसके घर आकर उसकी दावत मंजूर की, उसके साथ खाना खाया और खूब शराब पी। धन्यवाद। ककड़ी की कीमत। यह दिल्ली के बीते हुए दिनों के एक रईस के इज्जत की हृदयग्राही कहानी है। आज तो दिल्ली का सब रंग ढंग ही बिगड़ गया है। बाजार में, मकानों में, चाल ढाल में, सड़कों में, सब में विलायतीपन आ गया है। जब से दिल्ली भारत की राजधानी बनी है और नई दिल्ली की चकाबू को मात करने वाली विचित्र नगरी बसी है, तब से दिल्ली यद्यपि पंजाब से पृथक अलग सूबा तो बन गया है, फिर भी उसमें बुरी तरह से पंजाबीपन भर गया है। नई दिल्ली जब बस रही थी तब ढेर के ढेर पंजाबी सिख और सभी उत्साही लोग, जिन्होंने पंजाब के गेहूं और उर्द एवं चने खाकर अपने शरीर बल को खूब वृद्धि दी है, नई दिल्ली पर चढ़ दौड़े। ठेकेदार से लेकर साधारण मजदूर तक पंजाब के साहसी पुरुष भर गए। उन्होंने नई दिल्ली में प्रारंभ में कौड़ियों के मोल जमीन ली और बस गए। अब नई दिल्ली में वे सरदार जी होकर मोटर में दौड़ते हैं। वीर भोग्या वसुंधरा। दिल्ली के महीन आदमी न जाने कहाँ खो गए। अब जगह जगह होटल खुल गए। लाइन की लाइन खालसा होटलों की दुकानें अब दिल्ली के बाजारों में देख सकते हैं, जहाँ झटका पाने का साइन बोर्ड लगा होता है। और वहाँ अनगिनत सरदारगण बड़े बड़े साफे बांधे, लंबी लंबी दाढ़ी फटकारे, कोट पैंट बूट डाले, खाट या टेबल पर बैठे रोटियां खाते दिख पड़ते हैं। छुआछूत तो इन्होंने डंडे मारकर दिल्ली से नज़ाकत के साथ दूर ही कर दिया है। शाम को आप ज़रा चांदनी चौक में एक चक्कर लगा आइए। पंजाबी युवतियां और प्रौढ़ाएं बारीक दुपट्टा माथे पर डाले, सलवार डाले, मुंह खोले बेफिक्री से कचालू वाले के इर्द गिर्द बैठकर आलू कचालू खाती नजर आएंगी। कभी कभी ब्याह शादी के जुलूसों में जौहरियों की वह देहलवी नुक्केदार पगड़ियां कुछ पुराने सिरों पर दिख जाती हैं, परंतु वह निमास्तीन अंग रखे, वसली के जूते, दुपल्ली दो माशे की टोपी, बगल की महीन शरबती का दुपट्टा तो बिल्कुल हवा ही हो गए हैं। सर्दे के दामन और सफ़ेद शरबती की चादरें लपेटे अब दिल्ली की ललनाएं नहीं दिख पड़ती। न अब वे जड़ाऊ जेवर ही उनके बदन पर दिख पड़ते हैं जिनकी बदौलत दो हजार जड़िए और पाँच हजार सुनार दिल्ली में अपनी रोजी चलाते थे। अब तो बारीक क्रेप की फैशनेबल साड़ियाँ, उन पर नफासत से कढ़ी हुई बेलें, बिना आस्तीन के जंपर, जिनमें से आधी छाती और समूची मृणाल भुजाएं खुला खेल खेलती हैं। साथ में ऊंची एड़ी के रंग बिरंगे सैंडल, जूते चांदनी चौक में देखते देखते आंखें थक जाती हैं।
देश की इन पर्दाफाश बहनों में सुशिक्षिताएँ तो बहुत कम ही हैं। ज़्यादातर मोर का पंख खोसकर मोर बनने वाले कौवे जैसी हैं। इनका पता उनके चेहरे पर पुते हुए फूहड़ ढंग के पाउडर से, होठों में खूब गहरे लगे गुलाबी रंग से, तीव्र सेंट से, तराबोर चटकीले रेशमी रुमाल से, बालों में चमकते नकली जड़ाऊ पिनों से अनायास ही लग जाता है। कभी कभी तो इन अधकचरी मेम साहिबा की कोमल कलाइयों में दिल्ली फैशन के सोने के दस्तबंदों और अनगिनत चूड़ियों के बीच फैंसी रिस्ट वॉच तथा पैरों के जेवरों पर ऊँची एड़ी का सैंडल शू मन में अजब हास्य रस उत्पन्न करता है, खासकर उस हालत में जबकि उनके पालतू पति महाशय पतलून पर लापरवाही से स्वेटर पर कोट डाले, उनके पीछे पीछे उनकी खरीदी चीज़ों का बंडल लिए बड़े उत्साह से चलते फिरते और मुसाहिबी करते नज़र आते हैं। छत्तीस वर्ष हुए। उस समय दिल्ली के चांदनी चौक में अब जहाँ अगल बगल पैदल चलने वालों के लिए पटरियाँ बनी हैं, वहाँ सड़कें थीं। सड़कें कंकड़ की थीं। उनमें बहली, मंझोलिया, इक्के सरपट दौड़ा करते थे। दोनों समय उन सड़कों पर छिड़काव हुआ करता था। बीचों बीच अब जहाँ चमचमाती सीमेंट का पुख्ता सड़क है, नहर पर पटरी बनी थी। उसके दोनों ओर खूब घने वृक्षों की छाया थी। ज्येष्ठ बैशाख की दोपहरी में भी वहाँ शीतल वायु के झोंके आया करते थे। उस पटरी पर बड़ी बड़ी भीमकाय बेतों की छतरियाँ लगाए खोचे वाले अपनी अपनी छोटी छोटी दुकानें लिए बैठे रहते थे। उनमें बिसाती टोपी वाले, टुकड़ी वाले, घी के सौदे वाले, दही बड़े वाले, चने के चाट वाले, कचालू वाले, मेवा फरोश तथा फल वाले सभी होते थे। उनसे भी छोटे दुकानदार अपनी छोटी सी दुकान को किसी टोकरी में सजाए, गले में लटकाए घूम फिर कर सौदा बेचा करते थे। सैकड़ों आदमी उन वृक्षों की घनी छाया में पड़े हुए थकान उतारा करते थे। घंटाघर के सामने कमेटी की संगीन इमारत के आगे अब जहाँ महारानी विक्टोरिया की मूर्ति रखी हुई है, वहाँ काले पत्थर का एक विशालकाय हाथी खड़ा था, जिसे जयमल फतेह का हाथी कहकर बूढ़े आदमी उस पटरी पर वृक्षों की ठंडी छाया में लेटे उनींदी आँखों में खमीरी तंबाकू का मद भरे भांति भांति के किस्से कहानी कहा करते थे। दिल्ली के निवासियों की बोली में एक अजीब लोच था। खोचे वालों की आवाज़ें भी एक से बढ़कर एक होती थी। सब्ज़ी तरकारियों में जो पहले चलती, वही दिल्ली के रईस खाते थे। भिंडी और करेले जब तक एक रुपये सेर बिकते थे, कच्ची आम की कैरियाँ जब तक बारह आने सेर बिकती थी, तभी तक वे दिल्ली वालों के खाने की चीज़ समझी जाती थी। सस्ती होने पर उन्हें कोई पूछता न था। बेर के मौसम में लोग बेरों को चाकू से छीलकर उन पर चांदी का वर्क लपेट कर खाते थे। लताफत और नज़ाकत हर एक बात में थी। जैसे वे महीन आदमी थे, वैसे ही उनका रहन सहन भी था।
फागुन लग गया था, बसंत पुज चुका था, सर्दी कम हो गई थी और बसंती हवा मन को हरा कर रही थी। बाजार में नर्म नर्म पतली ककड़ियों के कूजे बिकने आने लगे, पर उनके दाम काफी महंगे थे, इसलिए यह रईसों के ककड़ी खाने का मौसम था। एक जवान कुंजड़ा सिर पर नारंगी साफा बेपरवाही से बांध, बदन पर तंजेब का ढीला कुर्ता पहने, गले में सोने की छोटी सी ताबीज काले डोरे में लटकाए, आंखों में सुरमा, मुंह में पान की गिलौरियां दबाए, कमर में चौखाने का तहमत और पैर में फूलदार सलीम शाही आधी छटाक का जूता पहने ककड़ियां बेचता पटरी पर मस्तानी अदा से घूम रहा था। उसके हाथ में झाऊ की एक सूफियानी चौड़ी टोकरी थी। उस पर केले के हरे पत्तों पर गुलाब के फूलों के बीच ककड़ी के दो रवे रखे हुए थे। टोकरी उसके दाहिने हाथ में अधर धरी थी। वो अपनी मस्त आंखों से इधर उधर घूरता, झूमती झूमती ललकती भाषा में आवाज लगाता था। नाजुक ये ककड़ियां ले लो, लैला की अंगुलियां ले लो, मजनू की पसलियां ले लो, नाजुक ये ककड़ियां ले लो। पीछे से आवाज आई, ककड़ी वाले जरा वरे को आना। उसी भांति मस्तानी अदा से पुकारता हुआ ककड़ी वाला पीछे की ओर फिरा। पुकारने वाला कहार था। वो एक बुढ़ा आदमी था। उसकी सफेद सफेद बड़ी मूछें, पक्का रंग, लट्ठे की मिर्जई, दुपल्ली टोपी और चौखाने का अंगोछा कंधे पर पड़ा हुआ था। ककड़ियों को देखकर उसने कहा, सिर्फ दो ही रवे हैं? अभी ककड़ियां कहाँ? वह तो कहो मैं चार रवे लाया था, दो बिक गए और दो ये हैं। लेना हो तो लो, मोल भाव का काम नहीं, चवन्नी लूंगा। बूढ़ा कहार अभी नहीं बोला था। एक युवक ने तीव्र आवाज में कहा, अठन्नी लो और ये ककड़ियां हमें दे दो। पहलवान युवक भी कहार था। उसकी मसें अभी भीगी थी, भुजदंडों में मछलियां उभर रही थीं। उसने हेरती हुई आंखों से बूढ़े कहार की ओर देखा और अठन्नी ठन से झाबे में फेंक दी। बूढ़े ने कहा, सौदा हमसे हुआ है जी, ककड़ियां हम लेंगे। यह लो एक रुपया, ककड़ियां हमें दे दो। कुंजड़ा क्षण भर स्तब्ध रहा। उसने प्रश्नवाचक दृष्टि से युवक की ओर देखा। युवक ने कहा, कुछ परवाह नहीं, हम दो रुपये देंगे। हम पांच रुपये देते हैं। तो हम दस देते हैं। यह लो बीस रुपये, ककड़ी को हम खरीद चुके। पच्चीस है या ककड़ी हमने ले ली। लो, हमने तीस दिए।
युवक के माथे पर बल पड़ गए। उसने कहा, हम पचास में खरीदते हैं, लाओ ककड़ियां इधर दे दो। बूढ़े कहार ने हंस दिया और आज्ञा की दृष्टि से युवक की ओर देखकर जरा सीधा खड़ा होकर उसने तेज स्वर में कहा, मैंने दो सौ रुपये में दोनों ककड़ियां खरीद ली हैं। युवक कहार क्षण भर घबराई दृष्टि से बूढ़े की ओर देखता रहा। बूढ़े ने विजय गर्वित दृष्टि से उसे घूरते हुए कहा, दम हो तो बढ़ो आगे, ककड़ियां पांच हजार तक मेरे यहां आएंगी। सैकड़ों आदमी इकट्ठे हो गए। युवक लज्जा और क्रोध से भरकर चुपचाप चल दिया। सैकड़ों कंठों से यह नारा बुलंद हुआ, वाह भाई मेहरा, क्यों न हो, आखिर तू है किस घराने का नौकर जो इस समय दिल्ली की नाक है, शाबाश। बूढ़े ने कमर से रुपए खोलकर गिन दिए, ककड़ियां ली और इस भांति अपने मालिक के घर की ओर चला जैसे वह एक राज्य पर विजय कर आया हो। बूढ़े ने अपने मालिक लाला जगत नारायण जी के सामने जाकर फूलों और केलों के पत्तों में लिपटी हुई दो ककड़ियां रख दी। शाम हो चली थी। लाला जी ने पूछा, क्या दो ही मिली? जी हाँ, बाजार में सिर्फ दो ही ककड़ियां थीं जिन्हें आपका सेवक सौ रुपये में खरीद लाया है। इसके बाद कहार ने जो घटना बाजार में घटी सब कह सुनाई। लाला ने सब सुना। क्षण भर वे स्तब्ध रहे। क्षण भर के बाद उन्होंने अपने गले से सोने का तोड़ा उतारकर बूढ़े के गले में डाल दिया और उसके बदन को दुशाले से लपेटकर स्वयं भी उससे लिपट गए। उनकी आंखों से आंसुओं की धारा बह निकली। उन्होंने गदगद कंठ से कहा, शाबाश मेरे प्यारे रामदीन, तुमने बाजार में मेरी प्रतिष्ठा बचा ली। इसके बाद उन्होंने चांदी की तश्तरी में ककड़ियों को उन्हीं गुलाब के फूलों में रखकर ऊपर कामखाब का एक रुमाल ढककर कहा, जाओ लाला शिव प्रसाद जी से मेरा जय गोपाल कहना और कहना कि आपके सेवक ने यह प्रेम की सौगात भेजी है और हाथ जोड़कर अर्ज की है कि स्वीकार करके इज्जत अफजाई करें। उधर युवक से सब घटना सुनकर शिव प्रसाद जी चुपचाप मसनद पर लुढ़क गए। मुंह की गिलौरी उन्होंने थूक दी। नौकर चाकर चिंतित हो गए, पर कोई कुछ न कह सकता था। थोड़ी ही देर में बूढ़े रामदीन ने आकर अदब से आगे बढ़कर तश्तरी लाला शिव प्रसाद जी के सामने रख दी और हाथ जोड़कर अपने मालिक का संदेश भी निवेदन किया। लाला शिव प्रसाद जी चुपचाप एक टक तश्तरी में रखे दोनों ककड़ियों को देखते रहे। कुछ देर बाद उन्होंने ककड़ियां भीतर भिजवा दी और तश्तरी अशर्फियों से भरकर कहा, यह तुम्हारा इनाम है, लाला जगत नारायण जी से हमारा जय गोपाल कहना। बूढ़े रामदीन ने झुककर सलाम किया और चला आया। कहानी सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द मिलूंगी एक नई कहानी के साथ। नमस्कार।